आखिरकार शिव और प्रियंका आमने सामने आही गए हैं ग्रैंड फैनाले में चलिए आप लोगों को बताते हैं शिव और प्रियंका से जुड़ी हुई ये लिटेस अब्डेट चैनल को जरूरू सब्सक्राइब कीजिए बैलाइकिन को दबाईए इस वीडियो को लाइक की कीजिए शेर कीजिए तो आप लोगों ने कुछ प्रोमोस जो है बिग बॉस के देख लिए हैं जो कि ग्रैंड फैनाले में होने वाले हैं सब लोग डांस करने वाले हैं हाला कि ग्रैंड फैनाले की शूट होने से पहले ही जो है हमने आप तक अब्रेट पहुँचा दी थी कि grand finale पे आप लोगों को शिव और प्रियंका आमने सामने दिखाई देने वाले हैं जैसे कि big boss 13 में जैसे कि big boss 15 में ये चीज़े जो है हुई है जो top 2 बनने वाले होते हैं उनका एक performance करवाया जाता है हाला कि प्रियंका का एक solo performance आप देखेंगे और शिव ठाकरे का solo performance देखेंगे आप लोग grand finale में उसी दुरान ही black black dress में बहुत ही धासु अंदाज में जो है दोनों ही एक दूस्टे को टक्कर देते हुए grand finale में नज़र आने वाले हैं काफी प्यारा dance करने वाले काफी अग्रेसिव जो है face expressions जो है दोनों के आने वाले हैं हाला कि काफी जदा excited हूँ मैं ये grand finale देखने के लिए इन दोनों को आमने सामने देखने के लिए क्योंकि हर किसी को पता है कि top 2 जो है प्रियंका और शिव ठाकरे ही है पर उसके बाद ही जिसकी भी voting जादा होगी जो भी जनता decision देगी उसके अधार पर जो है बिग बॉस ओला का विजेता चुना चाहेगा अब तक तो भई यही सामने आ रहा है कि top 2 जो है वो शिव ठाकरे और प्रियंका ही है और विजेता जो है बताया चारा है प्रियंका चाहार चौधरी है grand finale के लिए कितने सदा excited है प्रियंका और शिव को आमने सामने देखने के लिए हमें comment box में जरूर बताईए अपने विचारे सी के साथ में लेती हुँ जासत नमस्का